नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। उसके बाद बात करेंगे बाजार की। बाजार में आज गिरावट आई है एक सवा परसेंट की, तो बाजार में क्यों गिरावट आई आपको एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले आप वीडियो लाइक कर लीजिए, हम स्टॉक्स भी बताएंगे कहां पर बड़ी गिरावट रही, कहां पर बड़ी खरीदारी आई, सब कुछ एक्सप्लेन करेंगे। मार्केट का पूरा सिनेरियो आपको बहुत ही छोटी सी वीडियो में हम दे देंगे, इसके लिए आपसे एक लाइक की उम्मीद है। चलिए एक्सप्लेन करते हैं। बाजार आज चौदह चार सौ तीस के आसपास क्लोजिंग दी है, ये प्रोविजनल क्लोजिंग है, एग्जैक्ट क्लोजिंग थोड़ी सी ऊपर नीचे होगी। फ्यूचर्स में अभी भी प्रीमियम बरकरार है, इसका मतलब बाजार में अभी जो बुल्स हैं वो अपना हाथ नहीं छोड़ रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि बाजार में ये जो गिरावट आई है ये सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग है। ऑप्शन डेटा दो दिन से नेगेटिव बन रहा था, मैं आपको समझा रहा था कि मत मत कीजिए खरीदारी, मत कीजिए खरीदारी, आप जो है निफ्टी फ्यूचर बेच कर चलिए। और मैंने आपको आज भी कहा था, कल की वीडियो में भी कहा था कि निफ्टी फ्यूचर को आपको बेच के चलना चाहिए। ऊपर अगर मिलता है शॉर्ट कर दीजिए या फिर आप बेच कर चलिए, कुछ खरीदिएगा नहीं। वीडियो जरूर देखिएगा, उसको उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें इंसाइट के तौर पर मिलेंगी। अभी आगे बढ़ते हैं। बाजार आज जो चौदह पाँच सौ के नीचे क्लोजिंग दी है, ये पर्सनल लेवल पर मुझे नहीं पसंद है। अब रिसर्च करूंगा, जो कल की वीडियो, कल की बाजार वाली वीडियो बनाता हूं उसमें ऑप्शन डेटा कैसे बनकर आते हैं वो आपको एक्सप्लेन करेंगे शाम को। अभी इतना समझिए कि बाजार में प्रॉफिट बुकिंग आई है। अगर आप ग्लोबल मार्केट्स को ग्लोबल मार्केट्स को देखोगे तो वहाँ पर क्या सीन है, अमेरिका का फ्यूचर बहुत ज़्यादा डाउन नहीं है। दूसरी चीज़, अगर आप सिनारियो देखोगे यूरोप की बाज़ार का या फिर चाइना की बाज़ार या जापान की बाज़ार, ये सब आधे आधे परसेंट के से या उससे थोड़ा कम ही डाउन है। हमारी बाज़ार थोड़ा ज़्यादा डिप इसलिए ले रही है क्योंकि हम थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रेच हुए हैं। बाकी हमारे यहाँ थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है ऑप्शन डेटा नेगेटिव बन गया हो। आरएसआई भी ऐसा संकेत दे रहा था ओवरबॉट मार्केट का। बाकी अगर आप नॉर्मल सेंस में समझोगे, स्टॉक्स गिरे हैं और इसी कारण निफ्टी में गिरावट आई है। स्टॉक्स कौन से गिरे हैं? टेक्नोलॉजी स्टॉक्स। अगर आप देखोगे टेक महिंद्रा, इन्फोसिस, ये सब बाजार को नीचे ड्रैग किए हैं और टेक महिंद्रा जैसे स्टॉक चार चार परसेंट डाउन थे, इन्फोसिस इतना डाउन था। उसके बाद बाजार जब अचानक से गिरी तो रिलायंस का उसमें बहुत बड़ा योगदान था। रिलायंस उन्नीस सौ सत्तर से सीधे उन्नीस सौ बीस आ गया। रिलायंस में चालीस पचास रुपये की अचानक से गिरावट आ गई। उसके बाद अन्य स्टॉक्स भी बढ़िया धड़ाम कर रहे थे अपने आप को, जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक और कोटक महिंद्रा बैंक, ये सब भी बढ़िया धड़ धड़ल्ले से गिर गए। एक स्टॉक की अलग बात करेंगे, डीमार्ट, यहाँ पर भी एक बड़ी गिरावट आई, उनतीस सौ से सीधे अट्ठाईस सौ पे आ गया। तो ये मिड कैप इंडेक्स को नीचे ड्रैग करने में पूरा पूरा योगदान दे रहा था। और ये स्टॉक आपको कल के इंट्राडे वीडियो में भी सुझाया गया था, ट्रेड करने के लिए बढ़िया सिग्नल मिला, हमने बढ़िया बढ़िया इसमें ट्रेड भी किया। अगर ऊपर जाते जाने वाले स्टॉक्स की बात करेंगे तो आज राजा था वहाँ का टाटा मोटर, सात आठ परसेंट ऊपर ट्रेड कर रहा था। ये तो गजब चल रहा है ये स्टॉक, और ये बाजार को ज़्यादा सहारा इसलिए नहीं दे पाया क्योंकि बाजार में इसका वेटेज कम है, इसलिए ये बाजार को सहारा नहीं दे पाया। यूपीएल का भी वेटेज कम है, ये भी ऊपर ट्रेड कर रहा था, कोई सेंस बनता नहीं है। बाकी एक और स्टॉक था जो ऊपर खुला था, भारती एयरटेल, ये ऊपर से इसमें भी प्रॉफिट बुकिंग ही आई है। आईटीसी एक निफ्टी का दिग्गज था, जो संभालने की कोशिश कर रहा था। ये बहुत ही बेहतरीन ब्रेकआउट लेवल पे भी आया, इस पे थोड़ा सा फोकस बना कर रखिएगा। ब्रेकआउट वाली वीडियो आप जरूर देखिएगा और हो सके तो ब्रेकआउट के कारण आप इस पे ट्रेड जरूर लीजिएगा। ब्रेकआउट वाली वीडियो अवेलेबल है चैनल पर। तो ओवरऑल सिनारियो अगर मार्केट का आप समझना चाहोगे तो बाजार में जो गिरावट आई है इसमें आपको ऐसा कुछ नहीं करना है कि सब कुछ बेचकर निकल जाना है। ये जो प्रॉफिट बुकिंग आई है ये ट्रेडिंग के लिए आई है, ध्यान इसी बात का आपको रखना है। अभी नीचे बाजार में सपोर्ट बहुत तगड़े से अवेलेबल है। कैसे? जैसे चौदह दो सौ पचास पे बढ़िया सपोर्ट अवेलेबल है, पहला पहला सपोर्ट। चौदह हज़ार के लेवल पे भी बहुत बढ़िया साइकोलॉजिकल सपोर्ट सपोर्ट अवेलेबल है। ऑप्शन डेटा हमको क्या सजेशन दे रहे हैं, चौदह हज़ार के नीचे अगर बाजार फिसलती भी है तो तेरह नौ सौ पे बहुत बढ़िया सपोर्ट अवेलेबल है। यानी कि ये जोन जो है बाजार के लिए ये एक बड़े सपोर्ट के रूप में है और बाजार यहाँ तक ही फिसल सकती है प्रेजेंट सिनारियो में जो डेटा बनकर आ रहा है वो। अब एफ I I का डेटा कैसा बनता है वो हम कल की बाजार वाली वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। आप लोगों की क्वेरी थी बाजार क्यों गिरी, वही हमने एक्सप्लेन किया, क्योंकि जो टेक्नोलॉजी स्टॉक्स हैं वहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आई है, बहुत सारे स्टॉक्स हैं जहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आई है। रिलायंस जैसे दिग्गज ये चलने का नाम नहीं ले रहे हैं, ऊपर से गिरावट आ जाती है तो इसलिए बाजार गिर जाती है। आईसीआईसीआई बैंक और कोटक महिंद्रा बैंक या फिर बैंकिंग सेक्टर, मेटल सेक्टर, यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग ही आ रही है। आपको ये बात समझनी होगी और इसी कारण बाजार में गिरावट आती है। ऐसा कुछ नहीं हो गया है कि ओवरऑल सिनारियो में कुछ नेगेटिव हो गया है। बजट आने वाला है तो थोड़ा सा लोग कॉशियस हैं। बाकी अगर जाते जाते एक बात कहना चाहूँ तो जो डेटा बन के आ रहा था टेक्निकली और फंडामेंटली वो नेगेटिव था और इसलिए बाजार गिरी। और इसको समझने के लिए आप हमारी कल की बाजार वाली वीडियो को कभी मिस ना किया कीजिए, जिससे आपको आने वाले दिन का इंसाइट पता चले कि बाजार कैसा मोमेंटम कर सकती है। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में, तब तक के लिए हंसते खेलते रहिए यार। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।